Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आए हैं, तो पूरा वीडियो देखिएगा, सब कुछ समझ में आएगा, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग पहली संख्या का अट्ठाईस बट्टे पच्चीस है, तो दूसरी संख्या पहली संख्या की कितने प्रतिशत है? यहाँ पर कह रहा है दो संख्याओं का योग, दो संख्याएं कोई भी हो सकती है। मैं पहली संख्या को ए मान लूं और दूसरी संख्या को बी मान लूं, और दोनों के योग कितना है, दोनों का योग कितना है, दोनों का योग है पहली संख्या का, पहली संख्या क्या है आपकी ए है, पहली संख्या ए है, पहली संख्या का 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 मतलब मल्टीप्लाई कितना है, अट्ठाईस बट्टे पच्चीस है। यही तो कह रहा है दो संख्याओं का योग, दो संख्याओं का हमने योग कर लिया, दो संख्याओं का जो योग है वो पहली संख्या का अट्ठाईस बट्टे पच्चीस है, पहली संख्या का अट्ठाईस बट्टे पच्चीस है। अब कह रहा है दूसरी संख्या पहली संख्या की कितने प्रतिशत है। पहले तो संख्याओं को अलग अलग पता कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, अगर मैं इसके नीचे भी एक मान लूँ तो क्रॉस मल्टीप्लाई, पच्चीस का मल्टीप्लाई ए से करूँगा तो ये पच्चीस ए हो जाएगा, ठीक है, प्लस पच्चीस का मल्टीप्लाई बी से करूँगा तो पच्चीस बी हो जाएगा, बराबर इधर क्या बचेगा अट्ठाईस गुने ए मतलब अट्ठाईस ए हो जाएगा, ठीक है भाई। इसका मल्टीप्लाई ए से भी कर दिया, बी से भी कर दिया, अट्ठाईस का मल्टीप्लाई ए से हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर पच्चीस ए है, यहाँ पर अट्ठाईस ए। अब मैं पच्चीस ए को बराबर के इधर ले जाऊंगा, इधर प्लस का है, इधर आके माइनस का हो जाएगा, तो अट्ठाईस ए में से पच्चीस ए कटेगा तो कितना बचेगा दोस्तों, तीन ए बचेगा इधर आके। इधर क्या बचा, पच्चीस बी बचा। अब बहुत सिंपल हो गया। देखिए बी, मैं ए को इधर लाऊंगा, बी के बटे में ए आ जाएगा, कितना बचा तीन, पच्चीस को इधर ले जाऊंगा, तीन के बटे में पच्चीस आ जाएगा। बी की वैल्यू तीन, ए की वैल्यू पच्चीस। अब इसको कर लीजिए। कह रहा है दूसरी संख्या पहली संख्या के कितने प्रतिशत है। दूसरी संख्या देखिए ए और बी दो संख्या थी, जिसमें ए का मान पच्चीस निकल के आया और बी का मान हमारा तीन निकल के आया, ठीक है। अब कह रहा है दूसरी संख्या, दूसरी संख्या हमारी कितनी है, दूसरी संख्या हमारी तीन है। दूसरी संख्या पहली संख्या की, पहली संख्या कितनी है पच्चीस, कितने प्रतिशत है, प्रतिशत के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, बस आपका आंसर आ जाएगा। पच्चीस चौके सौ, तीन चौके बारह, भाई बारह प्रतिशत है। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है? उम्मीद करूंगा कि प्रश्न सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, किसी दो अंकों की संख्या में इकाई अंक दहाई के अंक से दो अधिक है, संख्या तथा इसके अंकों के योगफल का गुणनफल 144 है, तो संख्या ज्ञात करें। कह रहा है यहाँ पर जो ऑप्शन है उसी से करेंगे। किसी दो अंकों की संख्या में इकाई अंक दहाई के अंक से दो अधिक है, जो इकाई अंक है वो दहाई के अंक से दो अधिक है, तो ये तो बिल्कुल सही है भाई, इकाई का अंक दहाई के अंक से दो अधिक है, मतलब छियालीस लिख लेंगे हम। पहली कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, दो अधिक है इकाई का। फिर कह रहा है संख्या तथा उसके अंकों के योगफल का गुणनफल, अंकों के योगफल, तो अंकों का योग करेंगे कितना हो जाएगा दस। अंकों के योगफल का गुणनफल, अब करना है गुणनफल का मतलब गुना, हमें मतलब गुना लिखना है, ठीक है। अब देखिए चार छियालीस का गुना दस से करूंगा तो ये चार सौ साठ हो जाएगा। योगफल का गुणनफल एक सौ चौवालीस है, लेकिन यहाँ पर तो चार सौ साठ आ रहा है, तो मतलब पहला ऑप्शन गलत। दूसरा ऑप्शन देखेंगे, इकाई का अंक यहाँ पर दो अधिक है, यहाँ पर तो दो अधिक है नहीं, तो ये तो वैसे ही गलत। इकाई का अंक यहाँ पर दो अधिक होना चाहिए, लेकिन यहाँ तो चार अधिक है, तो ये भी गलत। जब तीन ऑप्शन गलत हो गए तो चौथा अपने आप सही, लेकिन चेक करेंगे। इकाई का अंक दहाई से दो अधिक है, बिल्कुल सही, चौबीस लिख लिया। फिर क्या कह रहा है, अंकों के योगफल का गुणनफल, अंकों का योग छः हो जाएगा, फिर इनका गुणनफल चौबीस का मल्टीप्लाई छः से करेंगे एक सौ चौवालीस हो जाएगा, और एक सौ चौवालीस ही क्या है आना चाहिए, तो चौबीस आपके प्रश्न का सही जवाब हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो क्रमांगत सम संख्याओं का योग क्या होगा जिनके वर्गों का अंतर चौरासी है। दो क्रमांगत, क्रमांगत का मतलब लगातार होता है। जैसे आपने पहली संख्या x मान ली, तो अगली संख्या क्या आएगी, अगली संख्या आएगी x plus two. जैसे कि क्रमांगत संख्या एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच, बढ़ती हुई तो जाती हैं, बढ़ती हुई, इससे ये वाली संख्या बढ़ी, इससे ये वाली बढ़ी, इससे ये वाली बढ़ी, आगे वाली संख्या बड़ी होती चलेगी हमेशा, ये बात आप जानते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, दो क्रमांक सम संख्याओं का योग, भाई देखिए सम है यहाँ पर, तो हम सम संख्या ही लेंगे x plus दो, फिर इसके आगे चलेंगे तो x plus चार, फिर इसके आगे चलेंगे x plus छः, इस तरीके से, ठीक है। क्या कह रहा है, सम संख्याओं का योग क्या होगा जिनके वर्गों का अंतर चौरासी है। भाई इसका भी वर्ग कीजिए और इसका भी वर्ग कीजिए, इनका अंतर चौरासी आएगा। अंतर का मतलब आप जानते हैं बड़ी संख्या में से छोटी को घटाना, तो बड़ी संख्या कौन सी है यहाँ पर, ये x plus two का होल स्क्वायर, ये बड़ी संख्या है, इसमें से घटा देंगे छोटी संख्या को एक्स स्क्वायर को, और इनका अंतर कितना है चौरासी है। अब ये क्या है x plus, देखिए अगर मैं इसको ध्यान से देखूं x plus two का होल स्क्वायर का मतलब क्या है, a plus B का होल स्क्वायर। भाई देखिए ये a plus B का होल स्क्वायर बन रहा है कि नहीं बन रहा, a plus B का होल स्क्वायर बन रहा है, और a plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus B square plus two A B, यही तो होता है। अब देखिए ए स्क्वायर, ए आपका कितना है एक्स है, तो इसका मतलब मैं क्या करूंगा एक्स स्क्वायर करूंगा, प्लस बी स्क्वायर, बी आपका दो है, दो का स्क्वायर करूंगा चार हो जाएगा। प्लस का क्या होता है टू ए बी, ए आपका एक्स है, बी आपका दो है, तो ये दो एक्स हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा टू तो रहेगा ही रहेगा, और गुने में क्या है ए बी, ए बी का गुना करेंगे मतलब टू एक्स क्या हो जाएगा टू एक्स। अब दो का गुना दो से करेंगे तो ये चार एक्स हो जाएगा, तो मैं इधर लिख दूंगा एक्स स्क्वायर प्लस फोर, दो का गुना दो से चार एक्स बराबर, यहाँ पर क्या है एक्स स्क्वायर है, ठीक है एक्स स्क्वायर है यहाँ पर, तो यहाँ पर बराबर नहीं माइनस का साइन आएगा क्योंकि माइनस है बीच में, तो एक्स स्क्वायर बराबर चौरासी। अब एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, क्लियर है। चार प्लस का है इधर आएगा बराबर के इधर आएगा तो चौरासी में से चार माइनस हो जाएगा, ठीक है। देखिए इधर कर लेते हैं, फोर प्लस फोर एक्स बराबर चौरासी, यही तो बचा भाई, ये कट गया ये कट गया तो यही बचा। प्लस का चार इधर आके माइनस का चार हो जाएगा तो चार एक्स बराबर ये अस्सी बचेगा, और चार से अस्सी कितनी बार में कटेगा बीस बार में कटेगा, तो एक्स का मान बीस निकल के आ गया। इस एक्स का मान बीस आ गया, ठीक है, इस एक्स का मान बीस आ गया। अब देखिए इस एक्स का मान बीस आ गया तो करना कुछ भी नहीं है, एक्स का मान बीस आ गया तो बीस रखिए, ठीक है। अब x का मान बीस है, यहाँ पर भी x का मान मैं बीस रखूंगा और प्लस दो है तो दो रखूंगा, क्लियर। अब यहाँ पर करने का कुछ बचा ही नहीं। आपसे क्या कह रहा था, दो क्रमांक सम संख्याओं का योग की बात कर रहा है, योग की बात कर रहा है तो योग कर दीजिए, बीस और बीस चालीस, चालीस में दो जोड़ देंगे बयालीस। सम संख्याओं का योग क्या होगा, जिनके वर्गों का अंतर चौरासी है, योग कितना होगा दोस्तों, बयालीस होगा। ये आपके प्रश्न का सही आंसर है। क्लियर हुई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक संख्या को छः से विभाजित करने पर तीन शेष बचता है। कोई संख्या है उसे हमें छः से भाग करना है, छः से भाग करेंगे तो तीन शेष बचेगा, भाई तीन आपका शेष बचेगा, ठीक है। छः से विभाजित करने पर शेष हमारा तीन बच रहा है, तो कौन सी संख्या होगी वो, वो संख्या नौ होगी। छः एक कम छः कटेगा और नौ में से छः जाएगा तो तीन शेष बचेगा, वो संख्या हमारी कौन सी होगी, नौ होगी। अब कह रहा है तीन शेष बचता है तो इसी संख्या के वर्ग को छः से विभाजित करने पर क्या शेष बचेगा। अब संख्या तो आपको पता चल गई कौन सी है, नौ है, तो संख्या के वर्ग को डिवाइड करवा रहा है, संख्या का वर्ग मतलब नौ का वर्ग कितना हो जाएगा इक्यासी। इस इक्यासी को छः से डिवाइड करवा रहा है, अब इस इक्यासी को छः से डिवाइड कर दीजिए, छः एक कम छः आ जाएगा, दो बचेगा दो उतार लीजिए एक आ जाएगा, फिर कटेगा छः तिरिक का अठारह, इक्कीस में से अठारह कटा दीजिए तीन, इस बार फिर से शेष बचेगा। हम स्क्वायर कर रहे हैं तब भी तीन शेष बच रहा है, स्क्वायर नहीं कर रहे तब भी तीन शेष बच रहा है, तो क्या शेष बचेगा भाई, तीन शेष बचेगा। ये आपका आंसर हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, यदि एक दो अंकों की संख्या एवं अंक पलटने पर प्राप्त संख्या का योग अठासी है तो उस संख्या के अंकों का योग क्या होगा? ये प्रश्न मैं आपके लिए होमवर्क दे रहा हूँ, होमवर्क के लिए है। मैंने ऐसा प्रश्न कराया नहीं है इस वीडियो में, लेकिन फिर भी मैं होमवर्क के लिए दे रहा हूँ और ये प्रश्न मैं आपको कराऊंगा। अगर आपसे नहीं बनेगा तो ये प्रश्न मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा। ये प्रश्न और इसके आधार पर एक और प्रश्न बनता है वो भी कराऊंगा, दोनों में क्या डिफरेंस है वो भी बताऊंगा। अगर आपको आता है तो कमेंट में अपना अपना आंसर बता दीजिए क्या आने वाला है। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।